हे गाईज है स्वागत है आपका हमारे इस चैनल में देशिक्स कोचिंग हम पढ़ रहे हैं क्वान्टम फिजिक्स क्वान्टम मेकैनिक्स की यह तीसरी कलास तो आज के कलास के पीडियेफ आप हमारे तेलेग्राम ग्रुप पे उसे डाउनलोड कर सकते हैं ट्रेलेग्राम ग्रुप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और या फिर हमारे चैनल के अब आउट शेक्षिन में जाके वहां से आप डायरेक्ट ट्रेलेग्राम ग्रुप पे पहुंच सकते हैं वीडियो को जादा से जादा लाइक करें अपने फिजिक्स दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें इसको तो चलिए आज की क्लास शुरू करते हैं पिच्छी क्लाशों में हमने हैं क्वांटम म्कानिक्स के ओरिजिन और फिर फोटो लेक्स्किन एफक्ट और क्वांटेण एफक्ट के बारे में पढ़ा थह आज हम उचसे थ्थोड़ आगेधे बढशें है लाइट के बारे में एक्सपरिमेंट्स चल रहे थे तो आइंस्टीन ने बताया था कि लाइट क्या है पार्टिकल नेचर से बना हुआ है फोटो नाम के पार्टिकल से मिलकी बना हुआ है तो उस टाइम में एक जो डी ब्रोकली नाम के एक रिसर्च स्कोलर थे यानि कि वह अपनी रिसर्च कर रहे थे किसी उन्सिटी में है तो वहाँ अपनी उस प्यस्डी की पड़ाई में उन्होंने एक रिलेशन दिया कि यह सिर्फ लाइट लाइट वेव के लिए ही क्यों यह सभी वेव के लिए होना चीए मेटर वेव के लिए भी सेम रिलेशन होना चीए तो उन्होंने उन्होंने वेव पार्टिकल ड्यूलेटिक आ कि परतेक जो पार्टिकल है वो वेव की तरह बहेव करेगा परतेक वेव मेटर वेव की तरह बहेव करेगा फीक है तो यह देव रोगली का कॉंसेप्ट है तो इच मटेरियल पार्टिकल ओफ मोमेंटम पी बिहेव एज एग ग्रूप ओफ वेव यह देट इस कॉल्ड मेटर वेव कलर चेंज करते हैं थोड़ा यह कैसा रही हो तो उन्होंने क्या क्या है कि जो लेम्डा है जो वेव का तरंग धेर्द्य है लेम्डा वो किसके होगा एट अपॉन पी के ठीक है पी क्या है मोमेंटम है उस पार्टिकल का और क्या क्या होता है क्या होता है तो पाई अपॉन लेम्डा यह ना टू पाई अपॉन लेम्डा एक्वल टू पी अपॉन एट्स कट तो यह हो कि है कि अगर कोई मेंटर है उसकी ऊपुह बहुत चोटी लेंथ है या कि अपू अपविध चोटा है वह पर्टिकल तो वह किस चतरे भीवार करेगा लॉंव की तरह भीवार करेगा जैसे ایک तो आप के बॉल तो मान लो जिसका साइध मिटर में हो या फिर सेंट्り मिटर में हो तो और सेскогоक्टों कर लो ωर एक इलेक्ट्रों को लो और इलेक्ट्रों की साइज चा होती है आपको पता यह है ए Nerys strong में क्या फरमी में तो Atom की साइज होती है फरमी आप तो एक बॉल लो या एक Atom लो तो एटम की साइज एंग स्ट्रोंग में हो गई और बोल की साइज सेंटिमेंटर में हो गई और अपने को पता है कि जो रेडियेशन्स होती है उनकी साइज कितनी होती है visible range में साइज nanometer के असपास होती है तो साइज क्या होने चीए छोटे होने चाहिए तब क्या होगा वो particle wave nature सोख करेगा अब देखो अगला point क्या है अगला point ये है कि электron डिफ्रेक्शन from crystal confirm wave nature of electron जो electron है वो किस त्रिल के surface से क्या होगा डिफ्रेक्शन होगा तो वो उसके wave nature को शोगरता है अब देखो इसका example इसका जो experimental है वो इसी पर आदारित है कि देविशन और जर्मन नाम के दो साइंटिस्ट थे उन्होंने इसका एक्सपेरिमेंटल प्रूफ दिया था जो हम आगे डिसकस करने वाले हैं तो उससे पहले एक्जामपल देख लेते हैं यह आपको करना है कमेंट बॉक्स में मुझे को बता देना इसका अंसर क्या आएगा ठीक है तो देखो क्या है क्या है क्या है कैल्कुलेट दे वेवलेंथ आशोस्टीएटेड विद एक किकेट बॉल ओफ मास 0.221 kg मुविंग विद ए स्पीड ओफ 30 मीटर तो आपको पता है लेमडा इक्वल टू है एज कट अपॉन पी और एज कट अपॉन एम वी तो एम और वी का तो एम किता है जिरो पॉन्ट टू टू वन इंटू 30 इससे आप निकाल लेना और एज कट की वेली रख देना एज कट होगा एज अपॉन टू पाई इसकी वेली रख दो इसकी वेली रख दो और आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है अब अब एक्स्मेरीमेंटल कंफर मेंशन इसका है डे विंस इन जन्मर इकश्पेरिमेंट ये क्या करता है वो क्या कर रहे थे हुआ ये था कि वो डिफ्रेक्शन की स्टड़ी कर रहे थे वो निकल क्रिस्टल वेक्यूम तो आपको पता है कि इलेक्ट्रोन गन होती है इलेक्ट्रोन गन से क्रिस्टल पर यह मालोग क्रिस्टल है यह यहां से इसको इलेक्ट्रोन गन से इलेक्ट्रोन आए डिफ्रेक्ट हुए तो उन्होंने इस चीज को इस स्मेर्मेंट को करने के लिए क्वेक्राइब है वेक्य्यूम Sywap सब्सक्राइब होगा तो यहां फर्थो कि वह नहीं होगी अगर वैक्यूम नहीं होगा अगर कभण हावा में करें तो यहां पर एयर रेजिस्टेंस होगा और ईलेक्टोन इतने होटे कि वो एर के अटम की साथ इंप्रेक्ट करेंगे तो यह सब वेक्यूम में हुआ है ठीक है अब इसको एक्सपेरिमेंटल डाटा क्या था एक्सपेरिमेंटल डाटा यह था कि पोटेंशल डिफ्रेंज क्या था 54 वोल्ड काइनेटिक एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रोन क्या होगी 54 इलेक्ट्रो वोल्ड इंटेंसिटी वाज मेक्सिमम एड़ ठीटा ओफ थर्टीफाइब यहां कि यह कोई इलेक्ट्रोन गन है यहां पर यहां पर मेरा निकल क्रिस्टल है और इसके चारों तरफ मेंने क्या रखाएं डिटेक्टर रखा हुगा है यह डिटेक्टर यहां से आती हुई इलेक्ट्रोन बीम को क्या करेगा कैप्चर करेगा तो यह जो मेरा डिटेक्टर है इसको क्या कर सकता हूँ मैं यहां से यहां तक इसे मूग कर सकता हूँ तो जो मिनिमम इंटेंसिटी मेरे को प्राप तो ही वो क्या थी एंगल यह ठिटा थर्टीफाइब थे ठीक है तो इंटेंस्टी वाज मिनिमममेट 35 अब क्या उसकी लेम्डा क्या थी तो लेम्डा क्या होगी एच अपॉन पी एच कर्ट अपॉन पी तो हम जानते ए बराबर क्लासिकल मेंक से पी स्कार अपॉन टूम तो पी बराबर यह इदर मल्टिप्लाई होगा और पी अंडूट ओफ टू अम इच तो अंडूट ओफ टू अमिंए इक्वाल्ट अटूप अटूट अपॉन एक्व तो जो मैंने पोटेंसिल या वो तो इसको जब सॉल्ड करेंगे तो यह आएगा अंडरूट ओफ वन फिप्ट्य पॉण वी एंगल स्ट्रों है फोर इलेक्ट्रॉन है इलेक्ट्रॉन के लिए कितनी आती एक्सपेरिमेंटल में कि जीरो पॉइंट वेन सिक्स सेवन नेनोमीटर है अना और तो ब्रेग था साइंटिस्ट साइंटिस्ट ब्रेग ने भी वोड़ों ने भी यही इंटर फ्रेंट्स पेटर्न प्राप्त क्या था किसके साब टू लेमड़ इतना यां-से अपने कुर्ण डेप्टर्रे सर्फ डेअगे लियॉंग प्राप्त के था और यह डाटा डेवी शन जर्मन के साथ एकड़ों प्रफेक्टली मेंच हो रहा था जो लेमड़ा यहां से अपने को प्राप्त हो यह एकड़ों लगश्यम थी में कि मेटर भी क्या हो सकती है वेव नेचर हो सकती है अब देखो ब्रेक के फॉर्मुले से प्राप्ट करते हैं फूर निकल क्रिस्टल निकल क्रिस्टल डी कितनी है 0.1 0.215 नैनामेटर और अपने अपने की बात करें एन ब्राबर वन पे फॉर्मुला क्या ब्रेक का 2d sin theta equal to n लेमदा वेल्यूज पूट करें 2d sin theta equal to 0.167 इससे sin theta क्या है 0.39 और scattering angle क्या हो गया 5 equal to 2 theta जो कि 50 ठीक है that is theta equal to 25 अब देखो उनका थॉर्म्चन एक्सपेरिमेंट थॉर्म्चन का एक्सपेरिमेंट का डाइग्राम इसको टार्गेट भी कह सकते हैं इसको टार्गेट भी कह सकते हैं यह डिफ्रेक्शन के बाद डिफ्रेक्शन रिंग आप जब इसक रिफ्रेक्ट्रों से ने यह डिफ्रेक्शन पर आप्जोर्ट होती सिय्षायल्चन कोट रिंग परापत होतीस तो और यह क्या definis अब बात करते हैं double slit interference with electron जब एक coherence source of light incident on young's double slit an interference pattern is observed यानि कि जब एक coherence light source यंग्स के डबल स्लिट पर पड़ता है लाइट सोर्स तो क्या होता है इंटर फ्रेंज प्रेटन अब्सोर्ब होता है ठीक है और जा एस वन क्या है आई वन क्या है श्लिट वन से निकली हुई लाइट की इंटेंसिटी है और आई टू क्या है इंटेंसिटी वेन ओन्ली स्लिट टू ओपन है जैसे मैं एक बार इनकोरफ कर देता हूँ सपोज कि यह मेरे पास यहां यह मेरे पास क्या है पर दो स्लिट है जे लों बढ़ी हों गये है चोटी करते हैं कि यह दो चोटी-चोटी शिस टैंới कि इन छोटी स्क्राइब से क्या जा रहे हैं यहां से लाइट जा रही है यहां और यहां से क्या हुआ लाइट शोर्स गया यहां पे इंदे सेंस बैटन बनेगा तो इसको जब यह ओनली यह ओपन हो यह वाली तो आई वन है ओनली यह ओपन हो तो आई टू है वेन बोल्ट स्लिट आर ओपन देन इंटेंसिटी क्या होगी आई इकल टो आई वन प्लस आई टू प्लस टू अंडू टू अइन आई टू कोस फाई और फाई क्या है वाहां पे फाई क्या है फेज डिफेंस बिट्विन वेव अराइविंग एड पोजिशन पी फ्रॉम स्लिट वन तू स्लिट तू देखो यह अपना स्वर्स है यह अप यह पंड़ना के यह पर्दा जिस पर पैटण्बनेंगे तो यह मेरा ऐसवन है कि यह मेरा हैं सिह है जी मेर इंड इन दिए यह तो इलक्टन बीम यहां से निकली है और यहां से निखली तो यहां पी-पॉइंट पे क्या बना रही है पैटन बना रही है अब यह कुछ यहां से कुछ ऐसे से निखलेगी तो यहां से भी कुछ सर्कुलर सेप में निखलेगी तो यह कुछ इंटर्फरेंस पैटन बनाएगी और यहां पर इंटर्फरेंस पैटन बनेगा ठीक है तो फाई क्या है कि फेज डिफेरेंस है इन दोनों में ठीक है तो फेज डिफेरेंस जो कि किसकी एक्वल है टू एन पाई आई मेक्समिम कहा होती है जब जो प्रूट 1 प्लस रूट 2 का होल स्केर और आई मिनिमम मार्ण इक टो रूट 1 रूट रूट I1 माईनस रूट I2 का होज शकेर इसे करते है संपोशी ओर इसे करते है विनाशी ठीक है आगे चलते है कि अब इसके बारे में जानते हैं इंटेंसिटी ओर्ड फोर क्लासिकल पार्टिकल क्लासिकल पार्टिकल के लिए यह क्या होगा इंटेंसिटी आई इकल टू आईवन प्लस आई टू कि इंटेंसिटी एड्ड सोरी ओर्ड नी एड्ड यान कि जब क्लासिकल पार्टिकल होगे जैसे कि वह मालो कोई बुलेट है बुलेट मैं फाइर कर रहा हूं यहां से इस सिलिट से जाएगी एक सिलिट एक यहां सिलिट है एक में बुलेट है यहां से और यहां से तो कुछ usb कि चीजए कुछ घुद्रीट क्या है और इनकी इंटेंसिटी क्या होगी आई nutrients यहा फिर क्वांटम सिस्ट्म की बात करता हूं तो क्या होगा तब उनका एंपलिट्यूड एड़ होगा ठीक है तो आई साइवन प्लस साइटू क्या दिखाता है एंपलिट्यूड किसके लिए क्वांटम सिस्टम के लिए वेनेवर वी डिटर्माइन एक्स्पेरिमेंटली आउटकम ओफ एंडिविज्वेल इवेंट ओफ फोर माइक्रोस्कोपिक माटेरियल पार्टिकल इंफ्रेंट्स पेटर्न गेट्स दिस्ट्रोईड जब जब हम जब जब हम किसी क्वांटम शिस्टम या फिर माइक्रोस्कोपिक एक्सपेरिमेंट को देखने के कोशिस करते हैं मालो तो मैं यह जो बन रही है इन ऐसे लगा दूँ एक उब्जर्वे बिठुवा दूँ यानि कि मालूम है यहां पर मैं सीने लगवा दी और मैं देखना चाहता हूं कि एलिक्ट्रोन कोई छीछ छीप जा रहे हैं या एईस से जा रहा है या ऐस तूसे जा रहे वह इसको देखने के लिए मिरे को क्या काना पड़ेगा सिस्टम से छहट खानी करनी पड़े जैफंसे शैनका आपने Schrodinger Kate के बारे में तो सुना होगा से जो प्रोबबिलीटी के बारे में है जो Quantum Mechanic System को डिफाइन करता कि जब जब मान लो एक box में मैंने Kate को रख दिया किसके साथ एक प्रोज़न के साथ तो आप मेरे को और मेरे पास क्या probability है कि केट अलाइव है या डेड़ है तो वन बाई रूट टू साई अलाइव प्लस वन बाई यह दो गया साई डेड़ तो में पास यह प्रोबिबिल्टी आती है यह फंक्षन आता है मेरे पास टिकेट अलाइव है या फिर केड़ डेड़ है तो यह मेरे पास यह स्टेट आ गई उस सिस्टम की ठीक है तो इस जब भी हम किसी चीज की कुछ जानने की कौशिस करते हैं कि वो कौशिस लिट से जा रहा है तो इंटर फ्रेंस बेदन क्या जाते हैं डिस्टोइड हो जाते हैं एल कि क्या है इंपौन्टनट्टफेंटे व्यवनेٹर से दिट्टेपड diameter यान कि वेवनेटर कभी हो जब लेंडा क्या हो था साइड शिस्टम की साइज से क्या ना ही हो या इक्वल हो और नोन cannis h कि नड़न्य दिटेपड है सिस्टम की साइज ाई छोटी अब हम in er यह अम नॉन हो प्राइस के बारे में देखते हैं तो यह लो कि नॉन रेलिटिव केस में क्या होगा वी क्या होगा लेज दन सी होगा ठीक है यानि कि प्रकास के बेकिशिए बहुत बहुत कम, कैनेटिक एनेर्जी क्या होगा, रिस्ट एनेर्जी से बहुत बहुत कम, और लेक्ट्रोन, यह लेम्डा एलेक्ट्रोन क्या होगी, अटूरूट ओफ, या तो आप एसे निकाल सकते हो, 12.28 अटूरूट हुई, या फिर देड़ सो, उपन वी अटूरूट, एंगर्स्ट्रॉंग में ठीक है रिलेटिव केस में क्या होगा वी ओल्मोस्ट इक्वल टू सी होगी काइनेटिक एनर्जी इक्वल टू या गरेंदेन रेस्ट मास एनर्जी और लेम्डा क्या होगी अच कट अपॉन रूट ओफ रूट ओफ अंडरूट ओफ टू इम इवी वन ब्रेकेट वन प्लस इवी अपॉन टू अम इसी स्कार यानि की यह किस के लिए इलेक्टोन के लिए जब आप मास इलेक्टोन का ले रहे हैं तो यह लेम्डा किस के लिए प्राप्त होगी अब हम बात करते हैं नोन इस्टिक प्रोटोन की वेवलेंद के बारे में तो यह किसकी एक्वल है जिए पॉन टूट वी एंगल स्टोंग द्यान में रखना प्रोटोन के लिए अब बात करते हैं एक्वी पार्टिशन थोर्म के बारे में अब एक्वी पार्टिशन थोर्म क्या है कि एवरेज थर्मल काइनेटिक एनरजी असोशेटेटेड विट इच दिग्री ओफ फ्रीडम इज अंडूट वन बाई टू के बी टी पर नॉन डेवलेट इलेवलेटिविस्टिक के लिए एनरजी क्या होगी पर पर डिग्री ओफ फ्रीडम के लिए वन अपन के बीटी और रिलेटिविस्टिक के लिए के बी टी जाने के कहें बोर्डवांन कॉंस्टेंट त्री का है टेमपरेचर अधिर ऑपट और पर्रीष की परचिकिक एक्षस एक्स में वाई में और जड़ में तो कितन दिग्री ओगई 3 डिग्री त्री दिग्री के 3x2 के पिटी ठीक है सब कर देंगे और क्वांटम मेंकेनिक यह क्या में इस रिलैटिव क्या होगा पर डिव फ्रीडम क्या होगा के बीटी अब लेम्डा एवरेज लेम्डा एज कट अपान अंट रूट अब नम के बीटी और मोस्ट प्रोबेबल क्या होगा एज कट अपान रूट अफ तू एन एम के बीटी वेव पार्टिकल डूलिटी इसके बारे में और देख्धें यह क्या जो वेव पार्टिकल डूलिटी है पार्टिकल एड वेव एक्वेप्ड पॉंटेंट फोर एक कंप्लीट दिस्क्रिप्शन ओफ क्वांटम मेकैनिक्स यानि कि जब जब हम क्वांटम मेकैनिक्स के बारे में पढ़ेंगे तो पार्टिकल नेचर के बारे में भी पढ़ेंगे और साथ-साथ में वेव नेचर के बारे में भी एकदम डिटेयल में पढ़े देगें दोनों के बगर कॉंटम मेकैनिक्स को समझना मुस्किल है अब मालो अब बात करते हैं सुपर पॉजिशन ऑफ डू वेव दो वेव का सुपर पॉजिशन कैसे होगा इसकी चर्चा कर लेते हैं तो चलो माल लिया कि साइवन एक वेव है साइवन जो किसके बडाबर हैं एक और के वैनक्स माइनस ओमेगा वन ती दूसरी माल्दी तो वाइट टू बराबर एक और के टू एक्स माइनस ओमेगा टी एमेगा टू टी तो क्वांटॉ मेकिनिक्स में क्या होता है । आफ इमपिलिटूट एड़ अधे,217- 2016. add क्या मैंने तो यह हो गया A बहर cos k1 x minus omega 1 t plus cos k2 x minus omega 2 t अब इसको cos formula से इसको expand करेंगे तो यह 2 A cos k1 plus k2 upon 2 x minus omega 1 plus omega 2 upon 2 t cos k1 minus k2 upon 2 x minus omega 1 minus omega 2 upon 2 t तो यह mathematical formula है cos का याद रखो अब माल लिया k1 plus k2 upon 2 क्या माल लिया k note माल लिया omega 1 plus omega 2 upon 2 माल लिया omega note माल लिया k1 minus k2 माल लिया delta x और यह delta omega तो अपना superposition y क्या हो या 2 A cos k0 x minus omega t cos delta kx upon 2 minus delta omega upon 2 t 8 t ब्राबर 0 8 t ब्राबर 0 साइ इक्वल टू साइ इक्वल टू साइ इक्वल टू 2 A cos k0 x cos delta k upon 2 x ठीक है यह अपना आ गया तो देखो यह तो है cos omega n चोरी cos k0 x और यह cos delta x delta k x upon 2 और यह और यह फिर पूरी superposition की वजह से जो वेव बन दी है वह तो फेज ओफ वेव ओल्वेज कॉंस्टेंट यानि कि जो फेज है वह k0 x minus omega not t equal to always constant देल्टा k upon 2 x minus omega delta omega upon 2 t is always constant 3x upon dt equal to omega not k not this is called phase velocity phase velocity यानि यह जो particle है मालो यह particle है यह उस particle की वेव है तो यह वेव जो यह वाला हिस्टा चल रहा है यह वाला हिस्टा चल रहा है यह वाला हिस्टा देखो यह वाला हिस्टा यह वाला हिस्टा यह किस स्पीड़ से चल रहे है इसको क्या कहेंगे कि फेज़ वेलोसिटी थीक है और dx upon dt हर दि-एकस अपन डिती क्या हो जाता है डेल्टा प्रमेगर डेल्टा अपन डेल्टा के यह से क्या रेंगे गुरूप वेलसिटी जो यह वाली है यह यह वाली जो यह पूरा टेकेट चलता है तब इसको कहेंगे गूरूप वेलोसिटी अब देखो फेज वेलोसिटी और ग्रूप वेलोसिटी को आगे और डिफाइन किया हुआ है तो फेज वेलोसिटी क्या निकाला ओमेगा अपॉन के ठीक है इसको किस फर्म में लिख सकते हैं ओपर नीचे एज कट से मिल्टिप्लाइ करेंगे तो है एट कट ओमेगा है अपन एज कट के और दिस इविव कर टू एज कर टो मकी क्या था है ऐसकत मेगा और एज कर क्या हुता है पी तो पॉन यह यह अपॉन और यह इसी तरीके से यह दी आपॉन गुरूप पर लेक्षिन का जगे दी इःपॉन डीपी अब देख इंपोर्टेंट पॉइंट फेज वेलोसिटी है जो फिजिकल सिगनिफिकेंस यानिकि जो फेज वेलोसिटी उसका कोई फिजिकल मतलब नहीं है अ कि फोर सद्सक्राइब ऑन इसके बारे में बढ़ेंगे तो यहाँ होते हैर न क्लासिकल के लिए होलगा है पी स्क्वेर फ़्युर्ट घा में इस तरफ लेजिए सिटिंग में यह क्या बढ़ होगा पी अपोन 2m0 और पी अपोन मैं क्या हो गया ग्रूप वेलोसिटी तो ये रिलेशन आ गया फेज वेलोसिटी और ग्रूप वेलोसिटी में ग्रूप वेलोसिटी इस एक्वाल टू टू एन टू अब देखो ये कहे है इस इत्रिमिस्टिक केस के लिए क्या आता है W इसाट V P equal to E upon P और E क्या होगा Gamma upon M not C squared P क्या होगा Gamma upon gamma into M not V ठीक है तो V P क्या होगा C ये तो cancel होगे क्या बता C upon V into C इसका मितल क्या होगा V is greater than C ये तो क्या हो कॉंडडिक्टी कोई भी वेलोसिटी C से ज्यादा नहीं हो सकती तो इसका मितलब That is Group Velocity gives the Interpretation of the Particle Velocity अब relation Relation between Group Velocity and Phase Velocity Group Velocity D Omega upon DK We know that Omega equal to Omega K upon K V P Omega equal to V Sorry V P ये मैंने या रख दिया इससे मैंने इसका Difference Session किया तो पहले V P बाहर K का Difference Session किया D K upon DK1 Plus K बाहर D V P upon DK Tally से में करूं दूसरी मैं क्या करूंगा हम जानते है K equal to 2 Pi upon Lambda है ना तो मैं क्या निकालूं D K D K निकालूंगा तो ये हो गया Minus Minus का 2 Pi upon Lambda square D Lambda तो ये मैं क्या रखूंगा इसमें रखूंगा इसमें रखूंगा तो मेरे पास ये आएगा V P minus Lambda D V P upon D Lambda ठीक है और अगर मैं इसको Momentum के Form में लिखूंगा V G equal to V P plus P D V P upon D P P क्या हता है H kate upon K तो मैं D case से निकाल लूँ हो ठीक है अब ये देख लो आप जैसे मैंने बता तो दिया लेकिन फिर भी देख लो इंदर साइड में लिखा हुआ है K क्या है 2 Pi upon Lambda D K equal to minus 2 Pi upon Lambda square D Lambda Omega क्या है K V P V P क्या है Omega upon K P के है H upon K DP क्या हो जाएगा H upon D K ठीक है यह पूट कर दा है तो यह स्याम इकेशन 1,2,3 पर आप तो देगी अब चलते हैं 4th पोइंट पे 4th पोइंट क्या ता है 4th पोइंट क्याटा है नोन डिस्प्रेसिव मेडियम फेज वेलोसिटी इस इंडिपेंदेंट ओफ वेबलेंग यह देज दी वीपी अपन दी लेंड़ एकल टू जीरो ठीक है तो यह अगर जीरो हो गया तो ग्रूप वेलोसिटी किसके ब्रापर होगा वीपी के कि पॉर्न डिस्प्रेसिव मीडियम अब फांचवा पॉरइन्ट पांचवां पउर्ट है डिस्प्रेसिव मीडियम के लिए नॉर्मल डिस्प्रेसिव मीडियम है तो दी Sammy बीदी लेंडा इसकील गोगी फेजवेलविशटीज के ठीक है उच्छे के और दी लेंडा। dn upon d lambda क्या होगा नेगेटिव एन क्या हता है c upon v तो लेमडा बढ़ेगा तो क्या बढ़ेगा फेज़ वेलोसिटी भी बढ़ेगी फुर एन एन नॉर्मल डिस्प्रसिव मेडियम के लिए dvp upon dd equal to minus negative that is group velocity क्या हो जाएगी फेज़ वेलोसिटी से बढ़ेगी और जैसे तब क्या होगा dn upon d lambda positive जिसका मतलब अगर लेमडा बढ़ेगी तो फेज़ वेलोसिटी क्या होगी डाउन आए ओके तो देट्स ओल फूर गाईज वीडियो कैसा लगा या आप कमेंट करके जरूर बताएं और आपको और डिटेल में चीए तो आपको और बताएं कुछ भी प्रॉब्लम हो टेलेग्राम ग्रूप रहा अपने कमेंट बोक्स रहा कैसे भी बताओ लेकिन बताओ ठीक है और चैनल को क्या करोगे सब्सक्राइ अच्यक्टो ना आपको बातओ और चैनल के लिए जरूंआ कोप्स कोणे आपको और चैनल की खाने कमेंट बताओ यह आपको और प्रॉब्लम हो एक कर्या नितल कीले में का आपको और घूटार चैनल का बाताओ और शेयू और लूदोंगें आपको फूल्म